आज हम बनाएंगे घर के खाने में तल्बीना का सूप जो के फाइदे फाइबर केल्शियम विटामिन्स और एंटी ऑक्सिडन्स का खजाना है यह हमारी सहत और सुन्दरता दोनों को निखारता है जो के आटे की रोटी खाने से पेट का फिर देर तक फुला रहता है कोलेस्ट्रॉल लेवल कम करता है वेट लूस करता है हिमोगलोबिन बढ़ाता है डाइबेटीस के लिए यह बहुत ही अच्छा होता है बारले में संतरे से दुगना विटामिन सी होता है इसे खाने से चहरे की रंगत निखरती है और एक्ने प्रिम्पल्स की समस्या दूर होती है डाइबेटीस में यह बहुत ही फाइदे मन्द है तो आईए हम इसका सूप बनाएंगे दूद जोकाटा शहेद प्यूर घी अब हम पहले घी आड़ करेंगे जोकाटा आड़ करेंगे इसे हम अच्छे से बनके देंगे देखिए हमने इसे वह तक्छे से बूनके लिया है अब हम इसमें दूद आड़ करेंगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे अब हम इसमें हमी आड़ करेंगे अब हम इसमें हमी आड़ करेंगे अब हम इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे दस मिनिट पकाएंगे तलवीना का सूप हमें स्लो ग्यास पे बनाना है तलवीना के सूप में हमने गाय का दूद लिया है इसलिए हमने उसमें पानी नहीं डाला है हमारा तलवीना का सूप रेडी हो चुका है अब हम उसे निकलेंगे सर्विंग बाउल में यह सूप बहुत ही फाइदमन्द है आप इसे जरूर ट्राइ करें और यह बहुत ही टेस्टी लगता है आई होप आपको मेरी यह रेसिपी अच्छी लगी होंगी तो प्लीज लाइक, शेर, सब्सक्राइब और फैमिली प्रेंड्स में शेर कीजिएगा अल्ला हाफीज